नमस्कार दोस्तों मैं अतुर प्रदाप सिंग प्राभी टेश्टू बेवी सेंटर में सीवेर कांशलर हूँ आज की हमारी वीडियो ये है कि पूरे IVF प्रोसेस में पूरे IVF प्रोसेस में टोटल मेडिसिन और इंजेक्शन का खर्चा कितना आपता है एक IVF साइक्ल में टोटल जो इंजेक्शन हार्मोनल लगते हैं जो करीग करीग 10 से 12 दिल लगाई जाते हैं उनका खर्चा आता है लगभग लगभग EMH नॉर्मल है तो 45,000 से लेकर के 65,000 के आसपास इतने में इंजेक्शन की प्रक्रिया लगभग लगभग कंप्लीट हो जाती है कुछ एंटिवाटिक दवाईयों की विज़रूट पड़ते हैं तो एक साइकल में यानि कि Day 2 से स्टूमलेशन करने वाले दिन से लेकर के और Embryo Transfer तक, Embryo Transfer करने से पहले तक की जो दवाईया और इंजेक्शन हैं लगभग-लगभग मान के चलिए कि 45,000 से 65,000 इंजेक्शन का खर्चा आता है और लगभग 10 से 12,000 रुपय एंटिवैटिक दवाईयों के जड़वत पड़ सकती हैं तो ये इंजेक्शन का पूरा दवाईयों का खर्चा Embryo Transfer तक का आता है एक IVF साइकेंड पर आपके पास इस तरह के कोई भी questions हैं, कोई भी query हैं नीचे हमारी वेबसाइट पर नमबर दिया जा रहा है 8417-084446 इस नमबर पर फोन करके आपको अगर कुछ भी पूछना है तो पूछ सकते हैं थैंक्यू दोसरे